नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं टाटा मोटर्स के आने वाली स्कूल बस के बारे में। दोस्तों आज हम इसकी price review और इसके बैकग्राउंड के बारे में जानेंगे। तो दोस्तों एंड तक हमारे साथ बना रहिएगा। चैनल बनाए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा और पास लगी बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि इस चैनल आपको हर नई नई गाड़ी के अपडेट हमेशा मिलते रहें। दोस्तों आज हम बात करने वाले इसी स्कूल बस के बारे में। दोस्तों यह है एल पी सात सौ दस पैंतालीस seater school bus. Tata Motors की किसी भी प्रकार की गाड़ी की जानकारी चाहिए हो या फिर गाड़ी परचेस करनी हो तो स्क्रीन पर आ रहे एड्रेस पर आप संपर्क कर सकते हैं। राठी ऑटो ब्यावर रोड अजमेर पर। बात कर लेते हैं इसके फ्रंट से। हम सबसे पहले बात करेंगे इसके हेडलाइट सेटअप से। तो आपको हाई बीम और लो बीम अलग अलग दो सेटअप मिलते हैं हेलोजन बल्ब के साथ। इधर मिल जाती है पायलट लैम्प और यहाँ पर आपको इंडिकेटर भी देखने को मिलेगा हेलोजन बल्ब के साथ। यहाँ पर काफ़ी बिग साइज की आपको मिलने वाली है ग्रिल, जिससे रेडिएटर को अच्छी और ताज़ा हवा पर यहाँ पे मिल सके। टाटा मोटर्स का काफ़ी बड़ा सारा लोगो और उसके दोनों तरफ आप देख सकते हैं कि सिल्वर फिनिश का इस्तेमाल किया गया है। स्कूल बस का ग्राफिक्स, नीचे रिफ्लेक्टर मिल जाता है और यहाँ पर आपको फॉग लैम्प्स के लिए जगह दी गई है। कंपनी फिटेड नहीं है, आप इसमें फॉग लैम्प भी लगवा सकते हैं एक्स्ट्रा। और यहाँ पे जगह दी गई है ताकि आप यहाँ पर खड़े होकर अपना फ्रंट का शीशा आसानी से साफ कर सकें। दोस्तों सस्पेंशन की बात की जाए तो आपको उसमें पैराबोलिक लीफ स्प्रिंग सस्पेंशन मिलते हैं एंटी रोल बार के साथ में। डबल वाइपर्स मिलने वाले हैं और डबल ही वॉशर जेट मिलने वाले हैं इतनी बड़ी स्क्रीन को साफ करने के लिए। ये हैंडल्स मिलने वाले हैं, इसे आप पकड़ के इसकी स्क्रीन साफ कर सकते हैं, फ्रंट विंड स्क्रीन। और कुछ इस तरह का नज़र आता है इसका साइड प्रोफाइल्स। और यहाँ पर आप देख पाएंगे कि ड्राइवर यहाँ पर आसानी से चढ़ के अंदर केबिन में एंटर हो सकता है। दोस्तों side and indicator big size का और ये है पार्किंग लैम्प्स। और यहाँ पर टायर की बात की जाए तो आपको इसमें मिलते हैं दो सौ पच्चीस बटा पिचहत्तर आर सत्रह पॉइंट पाँच इंची के टायर। और ब्रेक की यहाँ बात की जाए तो आपको इसमें एयर ब्रेक सिस्टम मिलने वाला है। मजबूत हैंडल है जिससे ड्राइवर आसानी से अंदर एंटर हो सके पकड़ के। ब्लैक कलर के डोर हैंडल्स और कुछ इस साइज के बिग साइज के आउटसाइड मिरर जो ड्राइवर अपने पीछे साइड आसानी से इसमें कवर कर सकें। एक ऊपर इमरजेंसी मिरर दिया गया है और ये आपको यहाँ पर इमरजेंसी ग्लास मिलता है। और सेफ्टी का काफ़ी अच्छे से यहाँ पर ध्यान रखा गया है बच्चों की सेफ्टी के लिए। यहाँ देख सकते हैं पाइप्स लगाए गए हैं।
और ड्राइवर साइड के यहाँ पर इसे अगर इसे ओपन करेंगे तो आप यहाँ पर देख पाएंगे इसका एड ब्लू टैंक और साइड में यहाँ पर आपको इसका डीजल फिल्टर भी देखने को मिलेगा। और यहीं पास में आप देख पाएंगे इसका फ्यूल डलवाने के लिए यहाँ से ओपन कर सकते हैं और यहाँ पर मिल जाती है इसकी फ्यूल फिलर के, इसे ओपन करके अपना फ्यूल डलवा सकते हैं। और डीजल टैंक क्षमता की बात की जाए तो 120 लीटर का आपको यहाँ पर इसका डीजल टैंक देखने को मिलेगा। पीछे भी आपको इसमें सेम टायर ही मिलने वाले हैं सत्रह पॉइंट पाँच इंची के। एयर ब्रेक मिलता है आपको ब्रेक सिस्टम में इसमें। और यहाँ पे पीछे आप देख पाएंगे इमरजेंसी एग्जिट। आपातकालीन स्थिति में आप इस शीशे को तोड़कर अंदर से लीवर खींचकर आपातकालीन स्थिति में आप बाहर आ सकते हैं इसमें। और कुछ इस तरह का नज़र आता है इसका रियर लुक। ये आप देख पाएंगे ए सी जी एल की ग्राफिक्स, स्कूल बस के ग्राफिक्स। टेल यूनिट की बात की जाए तो आपको यहाँ पर इंडिकेटर, रिवर्स और स्टॉप लैम्प देखने को मिलेगी हेलोजन बल्ब के साथ में। और नीचे रिवर्स पार्किंग सेंसर्स एक, दो, तीन और चार टोटल रिवर्स पार्किंग सेंसर देखने को मिलेंगे, रिफ्लेक्टर्स। और ये यहाँ पीछे भी आपको जगह दी गई है, आप यहाँ पे खड़े होकर पीछे का शीशा साफ कर सकते हैं। ये नंबर प्लेट्स की जगह है यहाँ पर। हैंडल्स दिए गए हैं पकड़ने के लिए दोनों तरफ। टाटा का लोगो यानी टाटा की ब्रांडिंग। और ऊपर भी आपको पार्किंग लैंप्स मिलने वाले हैं नाइट मोड के लिए। यहाँ पे पीछे के सस्पेंशन की बात की जाए तो आप पीछे भी आपको पैराबोलिक लीफ स्प्रिंग सस्पेंशन मिलने वाले हैं एंटी रोल बार के साथ में। और अब लेफ्ट साइड से यहाँ से ओपन करेंगे तो आप यहाँ पर देख पाएंगे इसका स्पेयर व्हील। यहाँ पर इसका स्पेयर व्हील आपको मिलने वाला है। और यहीं पर आगे की तरफ चलते हैं तो यहाँ से ओपन करेंगे तो आपको ये मिलती है इसकी बैटरी। यहाँ पर इसकी बैटरी आपको मिलने वाली है। यहाँ पर आपको मिलता है अंदर एंटर होने के लिए यहाँ पर गेट। ये दोस्तों मैनुअली है, कुछ इस तरीके से आप इसे पकड़ कर लॉक कर सकते हैं और वापस इसे खोल भी सकते हैं। मैनुअली है ये।
और यहाँ पर इसका एयर फिल्टर आता है, सर्टन इंडिकेटर, पार्किंग लैम्प्स। की की बात की जाए तो कुछ इस तरह की की मिलने वाली है आपको Tata School Bus की। ग्रोस वेट की बात की जाए तो 8000 केजी का इसमें ग्रोस वेट मिलता है। पाँच साल और पाँच लाख किलोमीटर तक कंपनी वारंटी दे रही है आपको इसमें। ए सी जी एल की मजबूत बॉडी। और अगर व्हील बेस की बात की जाए तो पैंतालीस सौ एम एम का व्हील बेस मिलता है। और मॉडल की बात की जाए तो एल पी सात सौ दस पैंतालीस सीटर इसका मॉडल है दोस्तों। और कंपनी ने यहाँ पर छोटे बच्चों का काफ़ी अच्छे तरीके से ध्यान रखा गया है। ये आप देख सकते हैं, इसे आप खोल के बाहर निकाल सकते हैं, जिससे कि बच्चे इस पर चढ़ के अंदर आसानी से एंटर हो सकते हैं। ये नाइट मोड के लिए आपको यहाँ पर लैंप्स मिल जाती हैं, दोनों तरफ रिफ्लेक्टर भी हैं। और यहाँ आप देख सकते हैं कुछ तरह की सेटिंग मिलती है। दोस्तों मैं बता देना चाहता हूँ कि पैंतालीस सीटर आती है ये बस, और आसानी से आप देख सकते हैं गैप बहुत अच्छा है इसमें आने जाने के लिए, कोई भी दिक्कत नहीं आती है। और हर सीट्स पे आपको यहाँ पर हैंडल्स मिलने वाले हैं पकड़ने के लिए। टू बाई टू की इधर है और थ्री बाई थ्री की इधर मिल जाती हैं आपको। पीछे सीट पर आप देख सकते हैं सीट बेल्ट्स, ये इमरजेंसी डोर है। ये पीछे आपको मिलता है एक फायर एक्सटेंशन टैंक। और हर सीट्स के नीचे बैग रखने के लिए आपको कुछ इस तरह के मिलने वाले हैं। और ऊपर भी इधर देख सकते हैं आप बैग वगैरह यहाँ पर रख सकते हैं। इस पर इमरजेंसी बटन दिए गए हैं हर सीट्स पे। ऊपर ग्रीन कलर के पाइप लगाए गए हैं मजबूत पकड़ने के लिए। सेफ्टी का तो दोस्तों आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छे से यहाँ ध्यान रखा गया है। और रूफ लाइट एलईडी मिलती है आपको इसमें। स्लाइडिंग विंडोज़ हैं, कुछ इस तरीके से आप इसे लॉक भी कर सकते हैं। और यहाँ पर ड्राइवर के लिए मिलता है अपने सामान रखने के लिए, जैसे इसमें रिफ्लेक्टर, टूल किट वगैरह यहाँ पर देख सकते हैं आप। और सेफ्टी के हिसाब से आप इसे लॉक अनलॉक भी कर सकते हैं। ये जैक मिल जाता है यहाँ पर, और ये इसकी जैक रोड। और एक यहाँ पर मिल जाता है आपको फायर एक्सटेंशन टैंक, जो कि इलेक्ट्रिक है दोस्तों। आप देख सकते हैं वायर से जुड़ा हुआ है और ये जुड़ा हुआ है यहाँ से F D S S fire detection sprinkler sensor से, जो कि इमरजेंसी में ऑटोमेटिक काम करता है। ये यहाँ पे मिल जाता है आपको मैन्युअली फायर एक्सटेंशन टैंक, ये हैमर इमरजेंसी ग्लास तोड़ने के लिए।
और ये ड्राइवर केबिन कुछ इस तरह की नज़र आती है, देख सकते हैं आप। ये को पैसेंजर्स यानी कि ड्राइवर का असिस्टेंट होता है उसके लिए, उसके लिए आप जैसे आर्म रेस्ट भी मिलता है इसकी सीट पे। और ये है बोनट कवर, जिससे कि आप कभी अपना इसे खोल के बोनट चेक कर सकते हैं। ये बॉटल होल्डर स्पेस मिल जाता है। ये गियर लियर नॉब, और यहाँ पर देख सकते हैं ड्राइवर के लिए काफ़ी बिग साइज के ग्लो बॉक्स मिल जाता है, जिससे वो अपनी काफ़ी चीज़ें यहाँ पर रख के लॉक कर सकता है। और यहाँ पर आप देख पाएंगे अंदर का I R U M, जिसे ड्राइवर अपनी पूरी केबिन की इसमें साइड आसानी से कवर कर सकें। एलईडी रूफ लाइट मिलने वाली है ड्राइवर केबिन में। यहाँ ड्राइवर के लिए फैन भी मिल जाता है, मेडिकल किट। और यहाँ पे आप सीटों का जो लुक देख सकते हैं दोस्तों, वो है ग्रीन और ब्लू में, बहुत ही शानदार लुक आ रहा है इनकी सीटों का। और अब ओपन करते हैं ड्राइवर साइड की तरफ से। और यहाँ पर आप देख पाएंगे कि ड्राइवर अपना मोबाइल यहाँ रख सकता है और यहाँ स्पेस मिलते हैं जिससे कि अपना वो कोई सामान या फिर बोतल वगैरह रख सकते हैं। ये लॉक लॉक है, इनर हैंडल मजबूत पकड़ने के लिए। और यहाँ से पकड़कर ड्राइवर अपनी केबिन में आसानी से एंटर हो सकता है। पेडल्स ये मिल जाते हैं, एयर ब्रेक का लीवर। यहाँ पर आपको दो यूएसबी पोर्ट चार्जर को देखने के लिए मिलेंगे। यहाँ से क्लच फ्लूइड डाल सकते हैं और कुछ इस तरह की मिलती हैं इसकी ड्राइवर सीट। यहाँ से इसे आप आगे पीछे मूव कर सकते हैं, एडजस्टेबल सीट। ये मिलता है four spoke steering wheels, power steering है ये, टाटा का लोगो यहीं मिलता है। इस तरह का डैशबोर्ड नज़र आता है। ये इसके सारे कंट्रोल्स हैं अंदर के। ये आप देख सकते हैं कैब का फैन, लोड, रूम वन, ये बैटरी का टॉप, हैजार्ड के कंट्रोल्स, डीपीएफ के कंट्रोल्स, हेडलाइट लाइटिंग कंट्रोल्स और हेडलाइट यूनिट कंट्रोल्स, काफ़ी सारे यहाँ पर कंट्रोल्स आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे। ये यहाँ पर मिल जाते हैं हेडलाइट यूनिट के कंट्रोल्स और इधर आपको देखने को मिलेंगे इसके वाइपर्स के कंट्रोल्स। ये कुछ इस तरह का इसका डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिलता है दोस्तों।
और यहाँ पर अगर ड्राइवर के लिए धूप आ रही हो तो वो कुछ इस तरीके से इसके सनवाइज़र मिलता है, जिसे नीचे खींच के धूप के लिए बच सकता है। और ये यहाँ वापस लीवर खींचने से वापस ऊपर चला जाता है। और यहीं पे बात कर लेते हैं इसके इंजन की, तो आपको इसमें मिलने वाला है दो हज़ार नौ सौ छप्पन सीसी का BS6 four cylinder diesel engine जो 100 एचपी की पावर व 300 एनएम का मैक्सिमम टॉर्क जनरेट करता है। जी बी चार सौ केबल शिफ्ट गियर बॉक्स आपको यहाँ पर मिलता है। फाइव फॉरवर्ड व वन रिवर्स गियर बॉक्स मिलता है आपको इसमें। सो न्यू Tata School Bus पैंतालीस सीटर का। हाँ तो दोस्तों, कैसे लगे आपको ये ऑल न्यू टाटा मोटर्स की स्कूल बस एल पी सात सौ दस पैंतालीस सीटर, हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा। हम मिलते हैं इसके नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care my all friend.